हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। मैं हूँ Nidhi Pareek, व्याख्याता चित्रकला की, गवर्नमेंट कॉलेज खैरवाड़ा से। विद्यार्थियों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि बीए फर्स्ट ईयर का जो syllabus है उसके बारे में मैं कुछ आपको विस्तारपूर्वक कुछ उसके बारे में जानकारी दूंगी। syllabus से कि syllabus रिलेटेड ही आज हम कुछ डिस्कशन करेंगे, कुछ चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हमारे टॉपिक को। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हमारे syllabus में हमारे पास दो Practical हैं। Practical फर्स्ट में, पहले Practical पार्ट में हमारे पास still life है। Still life का अर्थ होता है वस्तु चित्रण। इसको हिंदी में वस्तु चित्रण कहते हैं। और जो हमारा सेकंड पार्ट है, सेकंड Practical पार्ट है हमारा, वो है Rendring, जिसे हिंदी में द्विआयामी चित्रण कहा जाता है। इस तरह से हमारे पास दो Practical है, पहला still life और दूसरा है हमारा Rendring। Still life वाले पार्ट में हमें सामने कुछ ऑब्जेक्ट रखने होंगे और उन ऑब्जेक्ट को हूबहू हमें ड्रॉ करना होता है। और जिसमें हम एक गोल आकृति रहती है हमारी, एक हमारे पास लंबी आकृति रहेगी और एक हमारी विड्थ में चौड़ी आकृति, जस्ट लाइक बुक मान लीजिए आप, उसमें नीचे कोई डब्बा मान लीजिए, और इस तरह से हमारे पास उसमें शेप रहेगा। कोई भी डब्बा, कार्टून का जो बॉक्स होता है वो, और इस तरह से कोई भी चौकोर जो आपको चीज़ नज़र आती है तो वो उससे रिलेटेड। और गोल में आप देख लीजिए कि या तो कोई फ्रूट्स रहेगा, जस्ट लाइक एप्पल, ऑरेंज, या कोई भी गोल आकृति आपको बनानी होगी, ड्रॉ करनी होगी। और लंबी आकृति में आप देख लीजिए या तो कोई पोट का आकार हो वो, या फिर जैसे कोई बोतल का शेप हो, कांच की बोतल का शेप हो, तो उस तरह का आकार हमें बनाना होता है। तो इस तरह से हमारे पास still life में कुछ ऑब्जेक्ट्स हमारे सामने रखे जाते हैं, जिसे हमें पेंसिल के द्वारा ड्रॉ करके उसमें लाइट टोन्स, मिडिल टोन और डार्कर टोन, यानी सबसे हल्का हिस्सा, बीच वाला जो मिडिल टोन होती है हमारी वो वाला, और डार्कन यानी सबसे छाया वाला गहरा हिस्सा हमें उसमें दर्शाना होता है। और इस चीज़ के लिए हमें कलर्स में हमें वाटर कलर्स का हमें यूज़ करना होता है और पोस्टर कलर का हमें यूज़ करना होता है, लेकिन वाटर कलर को मैं ज़्यादा प्रीफर करती हूँ इस चीज़ में, क्योंकि वाटर कलर हमारे लिए ट्रांसपेरेंट रहते हैं, पारदर्शिता उसमें दिखाई जा सकती है। तो वाटर कलर इसके लिए बेस्ट रहता है Still life में। आपको वाटर कलर यूज़ करना है और इसमें वाटर कलर में सॉफ्ट ब्रशेज़ जो आते हैं वो आपको यूज़ करने हैं। इसी के साथ मैं सेकंड Practical की बात करूँ तो सेकंड Practical में हमें द्विआयामी चित्रण करना होता है। जो हमारे पास Practical पार्ट में जो भी हमारे पास सामने आकृति रखी जाती है, चाहे वो गोल हो, लंबी हो, जो भी वस्तु चित्रण हमारे सामने रखा जाता है, उसी का हमें, उसी को तोड़ मरोड़ के हमें उसी जो कॉटराई शीट जो हमें दी जाती है उस पर हमें उसको ड्रॉ करना होता है। तोड़ मरोड़ का मतलब होता है इन the sense कि हम उसे, जैसे कि ये जो गोल आकृति आपको सामने नज़र आ रही है तो इसको आप इस तरह से, जैसे कि आपको गोल दिखाना है तो आपने ये आधा गोला यहाँ दिखाया और इसी का नीचे का जो अंदर की सतह है वो आपने यहाँ दर्शा दी। कहने का मतलब है कि आपको इसको वैसे ही सामने एक तरफ से ही नज़र आ रही है, लेकिन आपको इसको चारों तरफ से आपकी जो निरीक्षण क्षमता है उसको इस तरह से आपको इसको देखना है कि ये आपको चारों तरफ से आपको दिखाई दे और उसको आपको, जैसे आपको उसके डेप्थ भी गहराई भी दिखाई दे रही है, आपको उसकी विड्थ चौड़ाई भी दिखाई दे रही है, सामने का आपको शेड भी दिखाई दे रहा है, तो ये इस तरह से आपको जो दिखाई दे रहा है इसी को आपको तोड़ मरोड़ के बनाना होता है। जैसे कि ये मैंने गोल आकृति को यहाँ पे मैंने आधा भाग यहाँ दिखाया और इसका नीचे का जो सतह है वो मैंने यहाँ शो कर दी। तो इस तरह से ये गोल आकृति आपको बन गई। इसी तरह से और भी आकृतियाँ जो भी आपके सामने रखी जाएगी उसको तोड़ मरोड़ के आपको flat colour, flat colour in the sense कि आपको इसमें कोई शेड नहीं करना है, इसको फ्लैट भरना है, विदाउट शेडिंग आपको इसमें वर्क करना है और फ्लैट कलर के साथ ही आप इसमें कलर्स का रिपीटेशन करेंगे, यानी जो कलर आपने यहाँ भरा है वो कलर आपको आगे भी भरना है, ऐसा नहीं कि आपने इसी पार्ट में भर के उसको छोड़ दिया। तो इस तरह से आपको दो तीन कलर सेलेक्ट करके आपको उसको रिपीटेशन के अकॉर्डिंग आपको पूरा ये कंपोजिशन आपको कंप्लीट करना है। ये जो Still life और ये द्विआयामी है ये आपस में रिलेटेड ही रहेंगे, जिसका आप वस्तु चित्रण करते हैं उसी का आप द्विआयामी बनाने का भी प्रयास करें। इसी के साथ हमें पाँच शीट तो हमें Still life में बनानी होगी, जो फाइनल होगी हमारी। इसके अलावा आप प्रैक्टिस वर्क में और अलग बना सकते हैं और पाँच ही शीट हमारी Rendring B I M में होगी। इस तरह से हमें टोटल टेन शीट हमें सबमिट करनी होगी और स्केचिंग वर्क हमारा अलग से रहेगा। तो इस तरह से हमारा ये जो Practical पार्ट है वो आपको कंप्लीट करना है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कुछ ड्राइंग से रिलेटेड कुछ मटेरियल्स हैं, कुछ सामग्री है, उसके बारे में आपको जानकारी दूंगी। और आप प्लीज़ इसको, आपने अगर इस चैनल को लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि इससे जो आगे जो निरंतर जो वीडियो हैं वो आपको निरंतर जो वीडियो मैं बना रही हूँ वो आपको मिलते रहें और इससे आप अपना अध्ययन कार्य जारी रख सकें। क्योंकि बच्चों अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे आप लोग तो आप नया कुछ भी नहीं सीख पाएंगे। इसलिए आप अभ्यास करें और मेरे से जुड़े रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में।